यह देखिए आप सीता कुंड पहाड बिल्कुल मैं नजदीक से दिखा रहा हूँ अभी आपको फिर हम बिल्कुल वहाँ पहुंचेंगे हम लोग नीचे उतरेंगे आप बाएं की तरफ आप जाएं तरफ रोड देख लीजिए हम लोग बाएं टर्न लेंगे यह रोड से उत देख रहे हैं फल्गो नदी फल्गो नदी को चोड़ जूम करके दिखाई है हमारे बाएं जर्श्री यह देख और यह द्वार रहा जो आपको अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण द्वार है यह और सीता कुंड जगा आप इधर से देख सकते हैं पूरी तरह से नदी का रूप बदला जा रहा है इसमें डयम तयार किया जा रहा है जिसमें सरकार अप ईक डयम का निरमान कर रही है काफी थंडी हवा चल रही है काफी थंडी हवा दौर और सीता कुंड का आप देख सकते हैं भव्य प्रवीश द्वार है और ये बहुत ही सांत सा जगह है आप जब आएंगे तो महसूस करेंगे इसके पस्चमी तरफ ये फल्गु नदी आप इसके दर्शन कर सकते हैं और इसी नदी के उपर बन रहा है ये एक डाम काफी जोर सोर से निर्मान करी चल रहा है इसका और बहुत ही इकांत महाल संदर सा नजर आएगा आपको चलिए ये आपका सीडियां जो की नदी की तरफ आती है फल्गु नदी तट फल्गु नदी का भी अपना इतिहास है मैं इसको किसी और वीडियो में आपको बताऊंगा इस नदी में वैसे पानी उपर से आपको नहीं दिखेगा इस नदी में पानी जो है आपको उपर से नहीं द यह व्रिक्ष काफी पुराना व्रिक्ष जो आपको नजर आ रहा है यह बर्गत का है बर्गत का पेर मैं कोशिश कर रहा हूं कि हम अपने इस जगह को आप तक कनेक्ट कर सकते हैं यहां डायम का निर्मानकर यह चल रहा है इस नदी के उपर एक डायम बनाया जा रहा है जहां पानी स्टोर करके रखा जा सकेगा देखते हैं कब तक बनकर तयार होती है तो अभी हम कड़े हैं सीता कुंड प्रवेश द्वार सीता वाटिका जगह आप देख लीजे जब आपको आना होगा तिन जगहों को वयाद रखना होगा और इसके गेट के अंदर हम प्रवेश कर चुके हैं साथ मेधर आप लोगों के लिए पीने का पानी आप यह देखें साथ मेधर पहाड जहां पे भगवान राम ने दसरत जी का दुबारा पिंडदान दिया था इस तरह हैं इसने का एक गान वेशच करें तरह हैं एतमे धक कर ते हो कि यह हाँ आप लोग कहां से यहींसे हैं मेरा नाम रभी यहीं दिखा रहे हैं क्योंकि में मेरा चगाम है जो भी जगए है फासकर वो दिखाओ विलके अच्छा लगा आप सब लोग गया सही हो जो बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां कीपीट आप मैं ऐसे डली से हाँ हाँ बलकुल यह देखें जैसे जैसे मैं जा रहा हूं वह दूर भागती जा रहे है आप मैं वहां खड़ा हूँ जहां से आपको मैंने सीता कुंडे दर्शन दिखाना ही यह प्रवेश द्वार है इसके प्रवेश द्वार शोटा ना समझे एसा ही द्वार है यहां और यहां से हम लोग साइड डारेक्ट अंदर जाएंगे आप देखते चलें सब कुछ यह सारा इता राम जी का मंदिर और बहुत सारे देवी देवराओं के मंदिर इस्तित है यहां पे भगवान गनेश जी का है और भगवान विष्णु का चरण पादुका का जो पोटो है वहां पे आपको दिखाया गया है और ये क्या चीज है माता जी इसमें चरण है सिता जी का हम आ रहे हैं आपको वह दिखाने जहां पे सिता जी का चरण है आईए ये थोड़ा पहार से बनाए गया जगह और ये सिता माता जी का चरण आप देख सकते हैं तो फाइनली चलते हैं चलते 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 दो आमे आद रखीगा तो दोस्तों सिता कुंड पे बने हुई ये वीडियो आपको कैसी लगी कामेंट करके नीचे जरूर पताना आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छा लगा हूँ तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुजधा सुपनी के साथ रखना अपना ख्याल